Hi viewer, मैं AakashSaini और आप सभी का अपने चैनल AakashSaini में एक बार फिर से welcome करता हूं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारे चैनल पर किसी भी प्रकार की कोई भी फेक वीडियो अपलोड नहीं की जाती है।
तो आज की इस video में हम गवर्नमेंट के Lowest Cutoff के बारे में डिस्कस करेंगे B D S के लिए। और यहाँ पे एक चीज़ मैं बताऊँ सबसे पहले कि जो लास्ट वीडियो थी उसको उसमें हमने एम बी बी एस के कट ऑफ के बारे में डिस्कस किया रहा कि एम बी बी एस के government college के लिए Lowest Cutoff कितना जाएगा। तो वो वीडियो आप अगर देखना चाहें तो देख सकते हैं। और कई लोगों का यहाँ पे बोलना है कि जो एम बी बी एस का कट ऑफ है वो हाई रहता है, बट बी डी एस और उसके बाद जो आयुष कोर्सेज इस साल से ऐड हुए हैं उनका कट ऑफ काफ़ी कम जाता है। तो उसके लिए एक बात मैं कहना चाहूँगा कि जो एम बी बी एस का कट ऑफ है वो हाई रहता है थोड़ा, और बी डी एस का कट ऑफ है ये भी लगभग एम बी बी एस के इक्वल ही रहता है। थोड़ा बहुत यहाँ पे आपको डिफरेंस आता है मिनिमम जो है फिफ्टी मार्क्स का, कि फिफ्टी मार्क्स और फिफ्टी टू हंड्रेड मार्क्स का जो है यहाँ पे डिफरेंस आता है कि बी डी एस के जो है मार्क्स कम रहते हैं फिफ्टी टू हंड्रेड। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे कैटेगरी में मैंने डिवाइड किया है जनरल, ओ बी सी और एस टी एस सी को, फिर मिनिमम मार्क्स बताए हैं और पी एच जो स्टूडेंट है उनके लिए अलग से मार्क्स यहाँ पे डिफाइन किए हैं मैंने। तो जनरल कैटेगरी से जो स्टूडेंट्स हैं नॉर्मल उनको फोर फिफ्टी मार्क्स चाहिए रहेंगे, और पी एच कैटेगरी में यदि आप हैं तो उनके लिए four hundred. O B C category के लिए नॉर्मल स्टूडेंट्स को फोर हंड्रेड मार्क्स चाहिए और P H P H category से हैं आप तो थ्री फिफ्टी मार्क्स। और एस टी में मैं बताऊं तो मिनिमम मार्क्स जो है फोर हंड्रेड चाहिए और पी एच कैंडिडेट हैं तो three fifty. S C category में जो है एस सी कैटेगरी में मिनिमम मार्क्स जो है फोर हंड्रेड और जो पी एच स्टूडेंट्स हैं उनके लिए थ्री फिफ्टी। तो अब यहाँ पे मैंने जो है ओ बी सी, एस टी और एस सी को जो है इक्वल मार्क्स में मतलब रखा हुआ है कि जो उनका कट ऑफ है वो इक्वल रहता है, क्योंकि इसमें जो है ज़्यादा डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा O B C, S T, S C में। केवल जनरल वालों का हाई रहता है, उसके बाद O B C, S T, S C के लगभग जो है इक्वल रहते हैं। थोड़ा बहुत टेन टू थर्टी मार्क्स का जो है डिफरेंस यहाँ पे मिलता है आपको देखने को, इससे ज़्यादा डिफरेंस जो है आपको नहीं देखने को मिलेगा।
ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए thanks.
Subscribe करें AakashSaini चैनल को और प्रेस करें बेल आइकन को और पाएं लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले।